रुचिरा भागतीन रुचिरा त्रितियो भागह अश्टम वर्गाय संस्कृत पाठ्य पुस्तकम प्रुष्ट संख्या तेईस चतूर्थः पाठः सदाईव पूरतो निधेह चरणाम श्रिधर भासकर वरनेकर के द्वारा वीरचित प्रसुत गीत में चुनावतियों को स्वीकार करते हुए आगे बढ़ने का आहुआन किया गया है इसके प्रणेता राष्ट्रवादी कवी है और इस गीत के द्वारा उन्होंने जागरण तथा करमठता का संदेश दिया है इस पाठ का परिवर्धन लोट और विधिलिंग के प्रयोग के लिए किया गया है यह कविता इस प्रकार है चल चल पूरतो निधेह चरणाम सदाईव पूरतो निधेह चरणाम गिरिशिकरे ननु निज निकेतनम विनैवयानम नगारोहनम बलम स्वकीयम भवति साधनम सदाईव पूरतो निधेह चरणाम पथिपाशाना विशमाह प्रकाराह हिंस्राह पशवह परितो घोराह सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम सदाईव पूरतो निधेह चरणाम जही ही भीतिम भजभजशक्तिम विधेह राष्ट्रे तथा नुरक्तिम कुरू कुरू सततम जेयस मरणाम सदाईव पूरतो निधेह चरणाम प्रिष्ट संख्या 24 शब्दार्थाह पूरतो अर्थात पूरतह आगे निधेह रखो गिरी शिखरे परवत की चोटी पर निजनिकेतनम अपना निवास विनईव विना जमा एव बिना ही नगा रोहनम नग जमा आरोहनम परवत पर चढ़ना स्वकियम अपना पथि मार्ग में पाशाना ह पत्थर विशमा ह असामान्य प्रखरा ह तीक्ष्ण अथवा नुकीले हिंस्राह हिंसक परितो अर्थात परितह चारों ओर घोराह भयंकर अथवा भयानक सुदुषकरम अत्यंत कठीर्णता पूर्वक साध्य जही छोडो अथवा छोडदो भजो अथवा जपो विधेह करो अनुरक्तिम प्रेम अथवा स्नेह सततम लगातार ध्येय स्मरणं उद्देश्य अर्थात लक्ष्य का स्मरण प्रिष्ट संख्या 26 अभ्यास संख्या 4 मन्जूशा तह अव्यापदानी चित्वा रिक्त स्थानानी पूरयत यहां भी मन्जूशा में कुल साथ अव्यापद दिये गए हैं उन्हीं अव्यापदों से आगे के वाक्यों को पूरा करना है यह अव्याय हैं एव खलू तथा परितः पूरतः सदा विना क विद्यालयस्य रिक्तस्थानं एकं उद्यानं अस्ति क सत्यं रिक्तस्थानं जयते ग किम्भवान स्नानं कृतवान रिक्तस्थानं ग सह यथा चिंतयती रिक्तस्थानं आचरती ग six रिक्तस्थानं जीवनं वृथा six रिक्तस्थानं भगवन्तम भजा अभ्यास संख्या पाच विलोम पदानी योजयत यहां दो स्तंभ हैं एक स्तंभ में जो पद हैं उन्हीं के विलोम पद दूसरे स्तंभ में रखे गए हैं जिसमें से अनुकूल विलोम पद को आपको मिलाना है पहला स्तंभ है पुरतह स्वकियम भीतिह अनुरक्तिह गमनम दूसरा स्तंभ विरक्तिह आगमनम प्रिष्ठतह परकियम साहसह प्रिष्ठ संख्या 27 अभ्यास संख्या 6 लट लकार पदेभ्यह लोट विधिलिंग लकार पदानाम निर्मानम कुरुतह यथा पठती यह पठती लट लकार में है इसका पठतु रूप लोट लकार में बनता है इसी प्रकार पठेत रूप विधिलिंग लकार में है आगे के पांच लट लकार वाले क्रियापदों का लोट लकार और विहलिंग लकार रूप आपको बताना है ये क्रियापद इस प्रकार है खेलसी, खादंती, पिबामी, हसतह, नया माह अभ्यास संख्या साथ अधो लिखितानी पदानी निर्देश अनुसारं परिवर्तयत यथा गिरी शिखर, इसका सब्तमी एक वचन गिरी शिखरे है इसी प्रकार आगे के शब्दों में निर्देश है आपको उस निर्देश के अनुसार उन उन पदों के रूप लिखने है ये शब्द है क पथिन, सब्तमी एक वचने ख राष्ट्र, चतुर्थी एक वचने पाशान, सब्तमी एक वचने यान, वितिया बहुवचने न, शक्त, प्रथमा एक वचने च, पशु, सब्तमी, बहुवचने अभ्यास संख्या आठ उचेत कथनानाम समक्षम आम अनुचेत कथनानाम समक्षम न इति लिखत यथा पुरतह चरणम निधे ही तो उसके सामने लिखा गया है आम इसी प्रकार आगे के वाक्यों में आपको आम या ना लिख करके उसके सही होने या गलत होने को बताना है निजनिकेतनम गिरि शिखरे अस्ति ख स्वकियं बलं बाधकं भवति ग पथि हिंस्राह पशवह नसंति गमनम सुकरम अस्ति गा सदैव अग्रे एव चलनियम अभ्यास संख्या नो वाक्य रचनाया अर्थ भेदम स्पश्टी कुरूत क परितह पुरतह ख नगह नागह ग अरोहनम अवरोहनम घ विशमाह समाह प्रिष्ट संख्या अठाईस योग्यता विस्तारह ना गच्छती इति नगह पतन गच्छती इति पन्नगह उरसा गच्छती इति उरगह वसुधारयती इति वसुधा खे अर्थात आकाशे गच्छती इति खगह सरती इति सर्पह डॉक्टर स्रीधर भासकर वरनेकर जिनका समय उनीस सव अठारा से दो हजार पांच इसवी तक है नागपूर विश्व विद्याले में समस्कृत विभागे के अध्यक्ष थे उन्होंने समस्कृत वहाशा में काव्य, नाटक, गीत इत्यादी विद्याओं की अनेयक रचनाएं की तीन खंडों में समस्कृत वांग्मा ये कोश काव्य उन्होंने संपादन किया उनकी राचनाओं में शिवराज्जियोदयम, महाकाव्य एवं विवेकानंद विजयम नाटक सुप्रसिद्ध हैं। प्रस्तुत गीत में पज्जटी का चंद का प्रयोग है। इस चंद के प्रत्य का चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। हिंदी में इसे चौपाई कहा जाता है। प्रिष्ट संख्या 25 अभ्यासह अभ्यास संख्या 1 पाठे दत्तम गीतम सस्वरम गायत अभ्यास संख्या 2 अधो लिखीता नाम प्रश्ना नाम उत्तराणी एक पदेन लिखत क स्वकियं साधनं किम भवती पथि के विशमाह प्रखराह सततम किम करणियं एतस्या गीतस्या रचाईता एतस्या गीतस्या रचाईता कह ना सह की द्रिशह कविह मन्यते अभ्यास संख्या 3 मन्जूशा तह क्रियापदानी चित्वा रिक्त स्थानानी पूरयता यहां मन्जूशा में साथ क्रियापद दिये गए हैं निधेह, विधेह, जहीह, देह, भज, चल, कुरू उन्ही क्रियापदों से आगे के वाक्यों को पूरा करना है जेसे त्वं पूरताह चरणं रिक्त स्थानं यहां रिक्त स्थान में निधेही पद का प्रयूग करके त्वं पूरताह चरणं निधेही इस वाक्य का निर्मान हुआ है क त्वं विध्यालयं रिक्त स्थानं ख राष्ट्रे अनुरक्तिम रिक्त स्थानं ग, मह्यम जलम रिक्तस्थानम ग, मूढ रिक्तस्थानम धनागम तृष्णाम ग, रिक्तस्थानम गोविंदम च, सततम ध्येयस्मरणम रुचिरा भाग तीन अभी आप सुन रहे थे आठमी कक्षा के लिए संस्कृत की दोनी पाठे पुस्तक प्रस्तुती, C-I-E-T-N-C-E-R-T